कल की कक्षा में हमने जिस चौबीसवें श्लोक को पढ़ा था, न अविरतो दुष्चरितात, जो व्यक्ति दुष्चरितों से अभी विरत नहीं हुआ है, अलग नहीं हुआ है, जो व्यक्ति अशांत है, जो व्यक्ति समाहित नहीं हुआ, किसी निर्णय पर नहीं पहुँचा, जिसका मन भी अशांत है, भीतर से तो अशांत है ही, ऐसा व्यक्ति संसार में किसी बड़े लक्ष्य को नहीं पा सकता, बल्कि प्रज्ञानेन एनम आपनुयात। जब व्यक्ति आत्मिक स्तर पर समाहित हो जाता है, शांत हो जाता है, तब जाकर के वो कुछ बड़े लक्ष्य को, किसी ब्रह्म को पा सकता है। और इसी बात को थोड़ा सा और स्पष्ट करके समझाते हैं अगले श्लोक में। श्लोक संख्या 25, यस्य ब्रह्म च क्षत्रम च उभे भवत ओदन मृत्युर्यस्योपसेचनम कैत्था वेद यत्र सः। इस बात को एक सुंदर उदाहरण के रूप में कठोपनिषद समझाती है। आप यूँ समझिए कि जैसे हम भोजन करने बैठते हैं, जब हम भोजन करने बैठते हैं तो हमारे पास कुछ चीजें होती हैं खाने के लिए। यद्यपि भारत में ही वो तौर तरीके चलते हैं, विदेशों में उन्हें बिल्कुल अलग रूप में लिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ जब हम भोजन करने बैठते हैं तो एक तो खाने की वस्तु होती है, जैसे रोटी या चावल, फिर उसके साथ साथ कोई तरल पदार्थ भी होता है ताकि उसे थोड़ा सा निगलने लायक बनाया जा सके, थोड़ा उसमें स्वाद दिया जा सके। उसके लिए जैसे दाल होती है या फिर कोई और तरल पदार्थ होता है, अधिकतर तो दाल का ही प्रयोग किया जाता है। फिर उसके बाद उसमें एक तीसरी चीज और मिलाई जाती है जो ऊपर से डाली जाती है, जैसे घृत डाल लेते हैं, जो कि उसे पौष्टिक भी बना देती है। तो ये तीन वस्तुएँ हम भोजन के रूप में उपयोग लेते हैं। यद्यपि विदेशों में इसकी परंपरा बहुत अधिक नहीं है, यदि आप विश्व के पूर्वी हिस्से में रहेंगे तो यहाँ ये परंपरा मिलेगी, पश्चिमी भाग में जाएँगे तो वहाँ पर अधिकतर चीजें सूखी सूखी ही होती हैं, क्योंकि बहुत लंबे समय तक उनको प्रिजर्व रखना पड़ता है भोजन को। तो उसके साथ जब वो कुछ खाते हैं, अब सूखा कैसे निकलें, तो फिर वो जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं वो पीते हैं, या वहाँ पर बियर पीने का भी प्रचलन है, शराब आदि भी चलती हैं। जबकि हमारे यहाँ बड़े सुंदर तरीके से एक भोजन में रोटी या चावल, उसके साथ दाल और उसके साथ घी ऊपर से उसे पौष्टिक बना देता है, उसे चिकना बना देता है, स्निग्ध बना देता है। तो ये तीन चीजें होती हैं भोजन करने के लिए, और जो व्यक्ति इन तीनों का बेहतर तालमेल रख लेता है वो व्यक्ति सफल हो जाता है, वो व्यक्ति स्वस्थ हो जाता है। यहाँ पर कह रहे हैं कि हमें परमात्मा को जानना है। ऊपर यही तो श्लोक समझा रहा है कि कौन व्यक्ति परमात्मा को जान सकता है। ऊपर इससे यह भी बता दिया कि कितना आवश्यक है परमात्मा को जानना। तो कहा कि जो बुरे कर्मों से अलग नहीं हुआ, समाहित नहीं है, निर्णय पर नहीं पहुँचा, आत्मिक रूप से अशांत चलता है, मन भी अशांत रहता है, ऐसा व्यक्ति परमात्मा को नहीं पा सकता, बल्कि प्रज्ञान से, प्रकृष्ट ज्ञान से, आत्मिक तत्व ज्ञान से पा सकते हैं। तो कह रहे हैं पाना किसे है और वो क्यों इतनी आसानी से नहीं पाया जा सकता, उसका एक कारण है। क्या कारण है? तो इस नीचे श्लोक में लिखा है, कैथा वेद यत्र सह। कैथा वेद, उसे पूरी तरह से कौन जान सकता है? यत्र सह, जहाँ पर वो परमेश्वर रहता है, ऐसे परमेश्वर को कौन भला इत्था इत्था अर्थात पूरे निश्चय से जान सकता है। तो ऊपर दिया कैसा वो परमेश्वर है, कह रहे हैं यत्र ब्रह्मं च क्षत्रं च उभे भवत ओदनः। यूँ समझ लीजिए कि ओदनः, ओदनः कहते हैं चावल को, और चावल को ओदनः कहते ही इसलिए हैं क्योंकि वो बड़ी सरलता से खाया जाता है। ओदनः शब्द का अर्थ ही होता है जो खाया जाए। तो कह रहे हैं जहाँ पर ब्रह्म और क्षत्र दोनों ओदन बन जाएँ, दोनों चावलों की तरह बन जाए। ब्रह्म और क्षत्र क्या है? ब्रह्म और क्षत्र को दो अलग-अलग गुणों से जोड़ा गया है। जहाँ पर ब्रह्म पर्याय है आध्यात्मिकता का और क्षत्र पर्याय है भौतिक संपत्ति का। जहाँ पर ब्रह्म पर्याय है ऐसी शक्ति का जो शक्ति हमें दिखाई नहीं देती, और क्षत्र पर्याय है ऐसी शक्ति का जो हमें दिखाई देती है। यानी कि जिस परमात्मा ने ब्रह्म और क्षत्र को, यानी कि ब्राह्मीय जो कि सूक्ष्म शक्ति है उसे, और क्षत्र जो बाहरी शक्ति है उसे, एक संसार हमें दिखाई दे रहा है वो संसार, एक संसार हमें नहीं दिखाई दे रहा है वह संसार, जिसके लिए ईशोपनिषद में पहले ही पहल आया था ना, यत् किंच जगत्याम जगत, संसार के भीतर भी एक संसार है, एक सूक्ष्म संसार भी है, जिसने सूक्ष्म संसार और स्थूल संसार, ब्रह्म यानी कि वेद जैसा ज्ञान, क्षत्र और ये दिखाई देने वाला प्राकृतिक संसार, इन दोनों को आप कोई भी अर्थ ले सकते हैं। ब्रह्म का अर्थ सूक्ष्म भी, ब्रह्म का अर्थ जो स्थूल, ब्रह्म का अर्थ सूक्ष्म और क्षत्र का अर्थ स्थूल, ब्रह्म का अर्थ वेद, क्षत्र का अर्थ प्रकृति। यानी कि ऐसी वस्तु जो थोड़ी गहरी है, जो थोड़ी विशेष है, वो हो गई ब्रह्म। ऐसी वस्तु जो थोड़ी कम विशेष है, जो सीधे सीधे हमें दिखाई देती है, हमारे उपयोग में आती है, थोड़ी स्थूल है, वो हो गई क्षत्र। इस ब्रह्म और क्षत्र को जिसने ओदन ओदन बना लिया है, खाने की वस्तु बना लिया है, दोनों को ओदन बना लिया है, यानी कि जो दोनों को समान रूप से समेट लेता है अपने भीतर, दोनों को समान रूप से अपने नियंत्रण में कर लेता है। कैसे? ठीक वैसे ही जैसे हम भोजन करते समय चावल खाते हैं ना, तो चावलों को जैसे हम मिला लेते हैं हाथ से, तो वहाँ अलग अलग दाने नहीं रह जाते, सारे दाने एक होते हैं वहाँ पर। तो जितनी सरलता से हम इन दोनों का बढ़िया तालमेल, जितनी अच्छे से हम इन दोनों का मिश्रण करके संतुलन बना करके, जैसे चावलों का संतुलन बनाते हैं, ठीक वैसे ही अगर ब्रह्म और क्षत्र का अधिक सुंदर तालमेल जिस ब्रह्म ने, जिस ईश्वर ने किया हुआ है, जिस ईश्वर ने वेद और संसार दोनों को संभाल कर हमें दे दिया है, हमें सौंप दिया है कि लो जी इससे अपना जीवन चलाओ, ये ब्रह्म तुम्हें जीने का तरीका बताएगा और ये क्षत्र प्रकृति तुम्हें जीने के लिए आवश्यक साधन देगी। जिसने दोनों को अच्छे से मिला लिया है और फिर दोनों को अपने नियंत्रण में भी रखा हुआ है, संचालित भी कर रहा है, ठीक वैसे ही जैसे हम खा लेते हैं चावलों को मिला करके बड़ी आसानी से, बड़ी सरलता से, ऐसे ही परमेश्वर ने वेद और संसार को बड़े अच्छे से अपने नियंत्रण में, अपने वश में, जिसके वो बाहर और भीतर दोनों ओर ऐसे किया हुआ है। लेकिन कह रहे हैं इतने से ही काम नहीं चलता। अगर चावलों को पौष्टिक बनाना है, भोजन को पौष्टिक बनाना है, तो हमें उसमें घी और डालना पड़ता है ऊपर से, जिसे हम उपसेचन कहते हैं। उपसेचन माने सेचन कहते हैं छिड़कने को। जैसे हम हवन में जल सिंचन करते हैं, सिंचन अर्थात छिड़कना। जैसे हम पेड़ पौधों में पानी को सींचते हैं, अर्थात उसके भीतर कुछ पौष्टिकता डालना। भाई पेड़ों को सींचने का मतलब होता है पेड़ों तक पौष्टिकता पहुंचाना, अनिवार्य उनके लिए जो तत्व हैं वो देना, तो हम पानी देते हैं, इसी को सींचना कहते हैं। ऐसे ही चावलों में जब हम पौष्टिकता देते हैं तो ऊपर से कुछ छिटकते हैं, वो घी होता है।
जिसने इस ओदन ब्रह्म और क्षत्र के ऊपर मृत्यु रूपी घी को भी छिड़का हुआ है, मृत्यु रूपी घी का उपसेचन जिसने किया हुआ है, ऐसे परमात्मा को भला कौन जान सकता है? प्रश्न ये आता है कि मृत्यु को घी की तरह कैसे छिड़क लिया है? अभी अभी हमने देखा कि जब भी हम सींचते हैं, सिंचन करते हैं, उसका उद्देश्य होता है पौष्टिकता देना, आवश्यक ऊर्जा देना। ये जो संसार जिसमें हम जी रहे हैं ना, इस संसार का रस, इस संसार की पौष्टिकता, इस संसार का आनंद केवल एक वस्तु में छिपा हुआ है और वो है मृत्यु। पहले भी संभवतः हमने इस पर चर्चा की है कि अगर मृत्यु इस संसार से हटा दी जाए तो ये संसार रसहीन हो जाएगा, ये संसार फिर बोझ बन जाएगा, ये संसार हमारे लिए बड़ा अशांतिदायक बन जाएगा, ऊब जाएँगे हम इससे, क्योंकि मृत्यु अकेली ऐसी परिस्थिति है जिसने इस संसार को कुछ बेहतर बनाया हुआ है, जिसके कारण हमें दुनिया में, अंग्रेजी में कहते हैं ना, एक्साइटमेंट है, कुछ रुचि है। आपने अनुभव किया है कभी आपके पसंद का भोजन अगर बहुत अधिक मात्रा में उपलब्ध हो तो फिर उसमें आनंद नहीं आता। आनंद तब आता है जब वो आपको कम मात्रा में उपलब्ध हो। अगर बहुत मात्रा में है, प्रभूत मात्रा में है, आपके सामने रखा है, तब जीभ को जितना स्वाद मिलेगा सो मिलेगा, मानसिक रूप से उसके स्वाद को हम उतना अनुभव नहीं कर पाएँगे। जो हम एक बार को कम भोजन होता है और मेरी पसंद का है, तो हम उस भोजन को मुख में रखते ही आँखें बंद कर लेते हैं।
Yeah. Ana Nita
हमें लगता है कि बस थोड़ी देर तक मुख में रहे और मैं इसको चबाता जाऊँ, इसका स्वाद लेता जाऊँ। जैसे हम बाहर मान लीजिए मुझे पैसे दे करके अपने मनपसंद की कोई मिठाई खरीदनी हो, थोड़े से पैसे थोड़ी सी लेता हूँ तो बस एकांत में बैठ करके पूरा रस लेता हूँ उसका। लेकिन अगर ढेर मात्रा में हो हमारे पास तो एक बार को तो मन ही नहीं करेगा कि खा ले, मनपसंद की है फिर भी खाने से कतराते हैं, सोचते हैं जो बाद में खा लेंगे, क्या खाना इतनी सारी रखी तो है। यानी जब कोई भी वस्तु हमारी आवश्यकता से अधिक हो जाती है तो हमारे लिए महत्वहीन हो जाती है। जो हमारे पास कम है वो मूल्यवान है, जो हमारे पास आवश्यकता से अधिक है वो हमारे लिए मूल्य रहित हो जाता है, उसका कोई मूल्य रह नहीं जाता हमारे लिए। इसलिए उपनिषद कहती है परमेश्वर ने ब्रह्म और क्षत्र दोनों का सुंदर तालमेल बना करके एक संसार के रूप में हमें दिया।
उसे इतने बढ़िया अच्छे से मिलाया कि पता ही नहीं चलता कहाँ से सूक्ष्मता प्रारंभ होती है, कहाँ से स्थूलता प्रारंभ होती है। आप देखिए, ये जो संसार हमारे सामने बना हुआ है, अगर सूक्ष्म और स्थूल की दृष्टि से देखें तो हमारे लिए सूक्ष्म भी वैसे ही उपयोग में आ रहा है जैसे स्थूल। पता नहीं चलता कहाँ से सूक्ष्मता प्रारंभ होती है, कहाँ से स्थूलता। हमारे लिए बड़े सुंदर तालमेल से, जैसे ये शरीर है, अब इस शरीर में मन का हिस्सा कितना है, सूक्ष्म मन जिससे हम सोचते हैं, विचारते हैं, और स्थूल मस्तिष्क का हिस्सा कौन सा है, बुद्धि क्या कार्य करती है और कहाँ है, कैसी है बुद्धि, और कैसे वो बुद्धि हमारे शरीर को संचालित करती है, मन शरीर को संचालित करता है, कैसे हमारे सोचते ही हमें डर लगने लगता है, कैसे ही डर लगते ही हाथ पैर कांपने लगते हैं, कैसे ही कुछ अजीब सी वस्तु आते ही, सामने आते ही या कुछ छूते ही हमारे रोए खड़े हो जाते हैं, ये सब होता कितनी जल्दी है। कैसे ही जब हमें क्रोध आता है तो भूख लगनी बंद हो जाती है। यानी सूक्ष्मता के विचार और स्थूलता शरीर पर प्रभाव दोनों कितने अच्छे से कार्य कर रहे हैं। क्या गजब का तालमेल है दोनों में, जैसे चावल मिला लिए हों। परमेश्वर ने ये तालमेल बना करके हमें दिया, ऐसे ही वेद और प्रकृति का तालमेल बना करके हमें दिया कि हमारी बुद्धि सदैव सही का चुनाव करती है, हमारी बुद्धि सदैव नया जानना चाहती है। तो ये जो तालमेल है ना, इसे चावल की तरह मिलाकर परमेश्वर ने दिया, लेकिन अगर ये तालमेल बिना घृत के होता, जैसे वो चावलों के ऊपर घी के बिना चावल दे दे तो सूखे सूखे लगते हैं ना। अरे उपसेचन तो कुछ होना चाहिए, कुछ तरलता तो होनी चाहिए, भले ही वो दाल हो, दाल का पानी हो, घी हो, कुछ और हो, कुछ तो चाहिए, सूखी सूखी नहीं निगली जाएगी। ऐसे ये संसार निगलने लायक नहीं बचेगा, ये संसार उपभोग योग्य नहीं बचेगा अगर इसमें मृत्यु ना हो, हमें ये पता ना हो कि हमें जाना है यहाँ से, तब ये संसार बोझिल हो जाएगा, डरावना बन जाएगा, भयानक हो जाएगा। हमें संसार में रस ले ही इसलिए रहे हैं क्योंकि मुझे पता है पचास साल बाद मुझे जाना है यहाँ से, साठ साल बाद मुझे प्रस्थान करना है यहाँ से। दरअसल हम इस संसार में रह नहीं रहे हैं, हम इस संसार से केवल गुजर रहे हैं। ये पंक्ति कल ही मैंने पढ़ी कहीं पर और मुझे बहुत सुंदर लगी। हमें लगता है हम इस संसार में रह रहे हैं, गलत। वो कहते हैं हम इस संसार से गुजर रहे हैं बस। ठीक वैसे ही जैसे यात्रा में चलते चलते कोई शहर आता है, हमारी यात्रा बड़ी लंबी है, हमें मोक्ष तक का सफ़र तय करना है, मोक्ष तक की यात्रा तय करनी है। उसमें बीच में एक कोई नगर आता है, कई नगर आते हैं, उन एक नगरों में, उन नगरों में से एक नगर ये हमारा ये वाला जीवन है। बस हम इससे गुजर रहे हैं। इससे गुजरते हुए अपने कर्मों के अनुसार जो हमें मिल सकता है, हम अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवा सकते हैं, हम कुछ भोजन खा सकते हैं, क्योंकि हमारे पुराने कर्म हैं, अर्जित किए हुए हैं। अब उन पुराने कर्मों के आधार पर हम जो कुछ ले सकते हैं अपनी यात्रा के योग्य वो ले लीजिए। और बस आगे की का ध्यान रखिए, आगे की यात्रा का आरंभ कीजिए, उसकी तैयारी कीजिए। कहते हैं मृत्यु जो है वो इस सफ़र की सुंदरता को और अधिक बढ़ा देती है। तो कह रहे हैं मृत्युर्यस्योपसेचनम, मृत्यु अपने आप में एक उपसेचन की तरह है जो भोजन को ग्रहण करने योग्य बनाती है, निगलने लायक बनाती है। नहीं तो भोजन नहीं निगला जा सकता, संसार भी नहीं भोगा जा सकता अगर मृत्यु ना हो। मृत्यु एक सीमा है भैया, यहाँ तक इतना ही मिलेगा। उदाहरण के तौर पर जैसे मैं, आप जब भोजन करते हैं ना, तो भोजन करने की एक सीमा होती है कि मैं इतना करूँगा। और सोचिए कोई व्यक्ति डंडा लेकर के बैठ जाए आपके सामने, इतना कैसे करोगे? यही करते जाना है बस, रुकना नहीं है। अब पेट भर गया जी, ठीक है भर गया, कल फिर करना है और यही भोजन करना है, बिल्कुल यही मिलेगा। फिर अगले दिन फिर यही भोजन मिलेगा और डंडा लेकर के कोई सामने बैठा है, करोगे कैसे नहीं, करना पड़ेगा यही भोजन। कुछ दिनों में आप हाथ जोड़ जाओगे, साहब जी जाने दीजिए, इसके बाद और नहीं, या तो कुछ और दीजिए, भले ही कुछ कड़वा ही क्यों ना हो, भले ही बिल्कुल बेस्वाद क्यों ना हो, पर कुछ और दीजिए, ये नहीं चाहिए। अगर मृत्यु ना हो तो यूँ समझ लीजिए, बस डंडा लेकर के कोई सामने बैठा हो, जियो जी, किसके साथ जीना है, यही जो तो लोग तुम्हारे आसपास रह रहे हैं जी, ये लोग तो अच्छे नहीं हैं, इनसे तो मेरी बातें अच्छी चलती नहीं, व्यवहार अच्छा है नहीं, व्यवहार बिगड़ा हुआ है, मुझे ये पसंद नहीं, इन्हीं के साथ रहना है जी। कब तक रहना है? अनंत काल तक रहना है, कोई सीमा नहीं है, इन्हीं के साथ रहना है। अच्छा, किस स्थान पर रहना है जी? इसी स्थान पर, धरती के इसी भूभाग पर रहना है और कहीं नहीं जा सकते। अधिक से अधिक पृथ्वी तक रह लो जी, पृथ्वी तो देख ली सारी, अब तो हो गए दो तीन हजार वर्ष, दस हजार वर्ष, अब तो जाने दीजिए, नहीं जा पाओगे। यहीं जियो, इन्हीं लोगों के साथ जियो जी। लोग तो कम से कम बदल दो, नहीं वो भी अनंत काल तक जिएँगे, ये दुनिया बहुत बोझिल हो जाएगी। इसलिए बहुत सुंदर तरीके से आचार्य यम ने नचिकेता को एक उपदेश दिया।
कि उस ब्रह्म को कौन जान सकता है भला, जिसने इतनी सुंदर वस्तुओं का तालमेल बना करके हमें दिया। मतलब तुम मृत्यु के बारे में जानना चाहते हो, उस परमात्मा ने मृत्यु को उपसेचन बना लिया है और उस उपसेचन को, उस घृत, उस जैसे तरलता को, जैसे हम चावलों में दाल मिला करके, घी मिला करके और निगल जाते हैं, ऐसे ही उसने इस संसार में क्षत्र और ब्रह्म में जो कि चावल के रूप में है, उन्हें चावल बनाया और उसके ऊपर मृत्यु का घृत डाल करके और निगल लिया, यानी कि उसको अपने भीतर समाहित कर लिया, उसे नियंत्रित कर लिया, वो उसके हिसाब से चलेगा ये संसार। करें क इत्था वेद यत्र सह, जहाँ पर वो परमेश्वर रहता है, क इत्था वेद, भला कौन उसे जान सकता है? कोई सामान्य व्यक्ति तो नहीं जान सकता। इसलिए अगर कोई सोच रहा है कि मैं अभी भी दुष्चरितों में लगा हुआ हूँ, दुष्चरितों से विरत नहीं हुआ हूँ मैं अभी भी, अभी भी मेरा आंतरिक अंतस अशांत है, अभी तक मैं किसी निर्णय पर नहीं पहुँचा हूँ, अभी तक मेरे मन में भी अशांति चल रही है, ऐसा व्यक्ति सोचे कि मैं परमात्मा को जान लूँगा, असंभव है। कोई सोचे कि मैं प्रवचन देने से परमात्मा को पालूँगा, प्रवचन सुनने से पालूँगा, तीव्र बुद्धि से परमात्मा को पालूँगा, ये असंभव है। इसलिए परमात्मा तो के, केवल आत्मिक अनुभव से पाया जा सकता है। और वो आत्मिक अनुभव से कैसे पाया जाएगा? ठीक वैसे ही अगर हम चाहते हैं कि किसी वस्त्र पर कोई भी छोटे से छोटा रंग हमें दिखाई दे जाए, तो उसके लिए शर्त यही है कि उस वस्त्र को बिल्कुल साफ होना पड़ेगा, शुद्ध होना पड़ेगा, तब उस वस्त्र पर हम कोई भी छाया देख सकते हैं। ठीक वैसे ही जैसे आप कभी थिएटर में गए होंगे, आजकल तो घर घर में प्रोजेक्टर आ गए हैं, संस्थाओं में प्रोजेक्टर आ गए हैं, तो प्रोजेक्टर एक छाया को, एक छवि को, चलचित्र को दीवार पर फेंकता है। तरंगें उसकी किरणें प्रकाश की होती हैं, वो आती हैं और उस पर फिर कुछ चलता हुआ दिखाई देता है। लेकिन अगर कोई रंगीन कपड़ा हो, कोई मैला कपड़ा हो और उस पर उस छाया को फेंका जाए, कुछ दिखाई नहीं देगा। उसके लिए तो बिल्कुल साफ सुथरा कपड़ा, वस्त्र चाहिए। तो फिर जो प्रकाश उस पर पड़ रहा है, जो छवि चल रही है, चलचित्र चल रहा है, वो बड़ा स्पष्ट दिखाई देगा। ऐसे ही हमारी आत्मा है। परमेश्वर तो हर स्थान पर है, हर जगह है, हर जगह उसकी चित्र चल रहे हैं, उसके छाया चल रही है, उसके चलचित्र दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कौन व्यक्ति अनुभव कर सकता है जिसका अंतस उस वस्त्र की तरह बिल्कुल शुद्ध और सफेद हो गया हो? बस वो, और कोई नहीं समझ सकता और कोई नहीं जान सकता। तो अपने अंतःकरण को पवित्र बनाना होगा, तब जाकर के उस पवित्र परमात्मा को अनुभव कर पाएँगे। इसके बिना संभव नहीं।
और यहीं पर कठोपनिषद की दूसरी वल्ली समाप्त हो जाती है। अब यहाँ से कठोपनिषद की तीसरी वल्ली प्रारंभ होती है। दूसरी वल्ली में केवल ये अनुभव करवाया आचार्य यम ने कि देखो परमात्मा जिसको जानना चाहते हो वो आवश्यक तो बहुत है, पर जानना इतना सरल नहीं है। संसार के तौर तरीके उस ब्रह्म को जानने में काम नहीं आएँगे। आवश्यक तो बहुत है, पर जो तुम सोच रहे हो कि बहुत सरलता से पालूँगा वो सरल नहीं है। तो विषय में रुचि उत्पन्न करने का काम आचार्य यम ने किया है। ठीक वैसे ही जैसे विद्यार्थी विद्यालय जाता है और पहली पहली बार कक्षा में बैठता है तो अध्यापक उसके ऊपर बहुत बोझ नहीं डालता कि बहुत सारा सिखा दे, समझा दे, ये भी सुन लो, ये भी पढ़ लो, ये भी जान लो, पूरा बोर्ड भर दिया, पंद्रह बीस पन्ने पढ़ा दिए कि जाओ ये याद करके आना, समझ करके आना। पता चला बच्चा बोझ के मारे डर ही जाए, अगली बार विद्यालय ही ना आए, मैं नहीं आता जी विद्यालय, बहुत सारा, इतना सारा कौन पढ़ेगा एक दिन में। तो विद्या से जानने के विषय से डर न लगे उस विद्यार्थी को, इसलिए सबसे पहला दिन होता है इंट्रोडक्शन का। इसलिए पहली वल्ली में आप देखेंगे कि मृत्यु क्या, क्यों, कैसे, क्यों जानना चाहता है नचिकेता, उसका केवल इंट्रोडक्शन है। फिर आचार्य का दूसरा काम होता है, जो एक आदर्श आचार्य है, वो दूसरा काम करता है कि विषय में रुचि उत्पन्न करवाता है। ये विषय कितना आवश्यक है और इसके लिए तुम्हें क्या-क्या करना पड़ेगा, क्यों आवश्यक है ये। और अगर एक बार बालक की रुचि आ गई तो फिर जो बोला जाएगा बालक छात्र उसे बड़े ध्यान से सुनेगा। इसके अतिरिक्त अगर हम बिना किसी रुचि बनाए, बिना भीतर एक भूख उत्पन्न किए सुनाते जाएँगे, समझाते जाएँगे, वो ऊब जाएगा, कल से नहीं आएगा। या फिर उसके बाद जो समझाएँगे वो उसको बहुत ध्यान से नहीं सुनेगा। इसलिए आचार्य यम दूसरा काम करते हैं कि विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करते हैं, उत्कंठा, उत्सुकता पैदा करते हैं। इसके बाद तीसरी वल्ली में वो बताना प्रारंभ करते हैं कि ये कार्य होगा कैसे, इसके उपाय क्या हैं। तो अब जो भी उपाय आचार्य बताएँगे नचिकेता उसको बड़े ध्यान से सुनेगा। वो उपाय क्या है? तो उस उपाय में पहला उपाय है, ऋतम पिबन्तौ सुकृतस्य लोके गुहां प्रविष्टौ परमे परार्धे छाया तपौ ब्रह्मविदो वदन्ति पंचाग्नयो ये च त्रिनाचिकेता। कह रहे हैं हे नचिकेता, त्रिनाचिकेता है, अर्थात तीन तरीके से चयन करने वाले, तीन अग्नियों को जानने वाले, जो त्रिणाचिकेता कहा था ना वो तीन अग्नियों के बारे में आचार्य यम ने बताया था कि स्वर्ग की अग्नि कौन सी है। तो ये जो ब्रह्मचर्य से गृहस्थ गृहस्थ से वानप्रस्थ वानप्रस्थ से संन्यास में जाने के लिए जो ऊर्जा चाहिए होती है, जो योग्यता अर्थ चाहिए होती है, वो ऊर्जा योग्यता ही अग्नि कहलाती है। तो कह रहे हैं जो ये त्रिनाचिकेता है, तीन प्रकार की जो अग्नि है जो नचिकेता के नाम से जानी जाएगी। वहाँ एक वर और दिया था कि तीन अग्नियाँ तेरे ही नाम से जानी जाएँगी, तवई मनामना भवितायम अग्नि। तो जो लोग पंचाग्नय, पंचाग्नियों का सेवन करते हैं और तीन अग्नियों का उसमें से चयन कर लेते हैं। पंचाग्नि कौन कौन सी होती हैं? तो पंचाग्नि एक तो यज्ञ के रूप में होती है, ब्रह्म यज्ञ, देव यज्ञ, पितृ यज्ञ, अतिथि यज्ञ और बलिवैश्वदेव यज्ञ। और इसके अतिरिक्त पंचाग्नि और भी होती हैं। यदि आप प्राचीन काल में जो बड़े-बड़े याग चलते थे उनमें तीन अग्नियाँ होती थी, जिनमें गार्हपत्य अग्नि होती है, जिनमें आहवनीय अग्नि होती है, ऐसे तीन प्रकार की अलग-अलग अग्नियाँ वहाँ पर होती हैं। और उन तीन प्रकार की अग्नियों में एक याजक व्यक्ति बैठ करके तप करता है, अर्थात यज्ञ करता है। उन तीन, तीन नहीं, पाँच प्रकार की अग्नियों में, क्षमा कीजिएगा, वो जो पाँच प्रकार की अग्नि होती हैं, गार्हपत्य होती है, अन्वाहार्य पचन अग्नि होती है, आहवनीय होती है, उसके बाद में और भी दो अग्नि होती हैं। तो ये जो पाँच प्रकार की अग्नियाँ हम देखते हैं बड़े-बड़े यागों में चलती हैं, तो जो व्यक्ति इन अग्नियों के बीच में बैठ करके यज्ञ करता है, याग करता है, ऐसे उस व्यक्ति को कहते हैं पंचाग्नि। जो व्यक्ति पंचाग्नि का तप करता है और साथ ही साथ इनमें से तीन का चुनाव करके अपने जीवन में लागू कर लेता है, वो तीन कौन सी हैं? वो है गार्हपत्य, अन्वाहार्य पचन और आहवनीय। और उन्हें व्यावहारिक रूप से कैसे लागू करता है कि जैसे यज्ञ करने के लिए ये अग्नि आवश्यक है, वैसे जीवन जीने के लिए भी आवश्यक है। वही ब्रह्मचर्य से गृहस्थ, गृहस्थ से वानप्रस्थ और वानप्रस्थ से संन्यास तक पहुँचने के लिए योग्यता या ऊर्जा, बस ये संकेत रूप में वो ले लेता है वहाँ से।
ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, वो परमात्मा को और अपने आप को ठीक वैसे ही समझते हैं जैसे छाया और आतप, यानी छाया और धूप। अगर परमात्मा की अनुभूति है तो छाया समझ लीजिए, और हम केवल आत्मा आत्मा ही है तो आतप समझ लीजिए, धूप समझ लीजिए। यानी हम केवल आत्मा, धूप, और ब्रह्म भी यदि साथ में है तो छाया। जिसके लिए एक मंत्र आता है, स्तुति प्रार्थना उपासना का तीसरा मंत्र, ये आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिषम यस्य देवाः यस्य छाया अमृतम। परमात्मा की छाया अमृत के तुल्य है, मोक्ष सुखदायक है। बस ऐसी ही छाया परमात्मा की इस उपनिषद में बताई गई है कि हम आत्मा, परमेश्वर परमात्मा, हम धूप की तरह हैं, परमेश्वर उसकी छाया की तरह है। और जो पंचाग्नि तप करने वाले और तीन अग्नियों को जीवन में ले आने वाले ब्रह्मवित लोग होते हैं, वे ईश्वर और स्वयं को छाया और आतप की तरह मानते हैं, समझते हैं, उन्होंने जान लिया है कैसा ईश्वर और कैसे हम, ये हम कल वाली कक्षा में देखेंगे। आज की कक्षा।